हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे सिक्स स्टैंडर्ड की Geography का चैप्टर 9, जिसका नाम है Engery Resources। Observe the pictures and answer the questions. यहाँ पे कुछ फोटोज़ दी गई हैं, उनको ऑब्जर्व करके इस साइड में जो क्वेश्चंस हैं इनके आंसर्स देते हैं। Which energy is used in figure 9.1 to obtain light? यहाँ पर हम कैरोसिन का यूज़ कर रहे हैं लैंप में। Where did this resource come from? ये रिसोर्स जो है ये बायोफ्यूल से, फॉसिल फ्यूल से हमें मिलता है। Figure 9.2 shows fuel being filled in a motor car. From where was the energy resource brought to the pump? यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये कार में जो है वो फ्यूल फिल किया जा रहा है, तो क्वेश्चन है कि ये कहाँ से आया है जो फ्यूल इसमें फिल किया जा रहा है। ये जो है ये, अ, फॉसिल फ्यूल, अ, फॉसिल फ्यूल से, अ, को रिफाइन करके हम पेट्रोल या डीजल का बनाते हैं। अलग-अलग फॉर्म्स की, अ, हमें मिलते हैं फॉसिल फ्यूल से, तो उनमें से एक जो है हम यहाँ पर कार में फिल कर रहे हैं। Figure 9.3 shows, uh, Malti with, uh, her pinwheel and her father winning, uh, winnowing grain. Who is helping both of them? तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि, अ, ये बच्ची खेल रही है मालती, और उसके फादर जो है ये अपना जो, अ, क-, अ, अनाज है वो साफ कर रहे हैं। इन दोनों की हेल्प जो है वो विंड एनर्जी कर रही है। Which resource use, uh, energy resource is used for lighting a lamp, uh, running a rickshaw and heating oil as shown in figure 9.4? 9.4 में अगर हम देखें तो यहाँ पर जो है ये एलपीजी गैस जो है वो, अ, सामान बनाने के काम की जा रही है, और सेम, अ, एलपीजी गैस से ही यहाँ पर लाइट भी जलाई जा रही है, और जो ये ऑटो रिक्शा है ये सीएनजी पर चल रही है। What are the various purposes for, uh, which man can use sunlight? Sunlight से हमें हीट मिलती है, हम उसकी हीट को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। उस हीट से आप जैसे जानते हैं आजकल सोलर एनर्जी का काफ़ी ट्रेंड है, तो उससे हम इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर सकते हैं, या उसे हम पानी गर्म करने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ में सनलाइट जो है वो लाइट का एक बहुत बड़ा सोर्स है, उसे, आ, लाइट के लिए भी, लाइट के पर्पज़ से हम भी, आ, यूज़ कर सकते हैं। For which of the above energy resources do we have to spend money? इनमें से हमें किसके लिए मनी स्पेंड करनी पड़ेगी? कैरोसिन को ख़रीदने के लिए हमें मनी स्पेंड करनी पड़ेगी। विंड जो है उसके लिए हमें मनी स्पेंड नहीं करनी पड़ती, वो फ्रीली अवेलेबल है।
नीचे यहाँ पर सीएनजी और एलपीजी को ख़रीदने के लिए हमें मनी का इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। यहाँ पर जो ये फ्यूल हम फिल कर रहे हैं कार में, इसके लिए भी हमें पैसा स्पेंड करना पड़ेगा। और यहाँ पे जो सोलर एनर्जी पैनल है, इसमें इसको जब हमें इंस्टॉल करना है, जब हमें ख़रीदना है, तब हमें इसमें पैसे खर्च करने हैं, लेकिन उसके बाद हमें इससे अपनी आ, काम लेने के लिए, सूरज की एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के लिए हमें इसके ऊपर और खर्चा करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें इनिशियली हमें पैसा खर्च करना पड़ता है, बाद में नहीं करना पड़ता है। अब हम पेज नंबर 52 पर चलते हैं। Which of these energy resources are available free of cost? इनमें से कौन कौन से resources free of cost available हैं? विंड एनर्जी जो है वो हमारे पास फ्रीली अवेलेबल है, सोलर एनर्जी वो हमारे पास फ्रीली अवेलेबल है। Uh, थोड़ा एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। We engage in various activities to fulfil our needs for which we need energy. हम अलग अलग एक्टिविटीज़ के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। In the past human labour and animal were used for many task. इससे पहले जो है हम आ, इंसान या फिर जानवरों को अपनी लेबर काम के लिए, बेसिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए यूज़ करते थे। Gradually man's needs increased and with it several changes took place in the use of energy resources and devices. जैसे जैसे आगे समय आगे बढ़ा और इंसान की ज़रूरतें बढ़ी तो उसने अपने नए नए रिसोर्सेज निकाल लिए और काम आसान होने लगे। जैसे आप जानते हैं कि पहले हम एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए घोड़े, हाथी, इन चीज़ों का इस्तेमाल करते थे, बट आजकल बाइक्स, कार्स, एरोप्लेन्स एंड वो बहुत सी ऐसी चीज़ें आ गई हैं जिससे हमारी स्पीड भी बढ़ गई है और हमारा दूसरे एनिमल्स और ह्यूमंस पे डिपेंडेंसी भी कम हो गई है। Still man mainly obtains this energy from nature. लेकिन जो भी काम हम कर रहे हैं उसके लिए एनर्जी जो है हम इसी नेचर से ही प्राप्त करते हैं। You must have realised this while answering the above questions. ऐसा हम अभी जो हमने पहले क्वेश्चन आंसर किए हैं उनसे पत, uh, समझ चुके हैं। We use petrol, wind, natural gas, sunlight etcetera besides other resources. ये कुछ कॉमन रिसोर्सेज हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, जैसे कि हवा हो गई, नेचुरल गैस हो गई जैसे C N G, L P G, sunlight हो गई, पेट्रोल हो गया। Energy resources can be classified in many ways such as conventional and non conventional, biotic, abiotic, renewable, non renewable. अलग अलग तरह से हम एनर्जी रिसोर्सेज को डिवाइड कर सकते हैं, कन्वेंशनल, नॉन कन्वेंशनल, जो कि बेसिकली जो हम पहले समय से, पुराने समय से यूज़ करते आ रहे हैं उन्हें हम कन्वेंशनल रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी कहते हैं। जो हमने अभी नए डेवलप किए हैं, नए रिसोर्सेज ढूंढे हैं, उन्हें हम नॉन कन्वेंशनल कहते हैं। बायोटिक, एबायोटिक जो कि नेचर में नेचुरली अवेलेबल हैं और हमें बायो से मीन्स दूसरे एनिमल से या फिर प्लांट से मिलते हैं, वो बायोटिक हो जाते हैं। जो हमें बाकी non biotic means abiotic means जो हमें प्लांट्स के अलावा बाकी चीज़ों से मिलते हैं वो एबायोटिक में काउंट हो जाते हैं, जैसे विंड एनर्जी हो गई, सोलर एनर्जी हो गई।
रिन्यूएबल जिनको बार बार हम रिन्यू कर सकते हैं, जिनकी आ, आ, कोई कमी नहीं है धरती पर, जैसे कि सनलाइट हो गई या फिर विंड एनर्जी हो गई, जो हम लगातार यूज़ कर सकते हैं और कभी वो कम नहीं होती है। नॉन रिन्यूएबल जैसे कि पेट्रोल, डीजल, नेचुरल गैस, ये सब जो है ये नॉन रिन्यूएबल में आ जाते हैं। सब्सटेंस बेस्ड और प्रोसेस बेस्ड, कुछ जो है हम सब्सटेंस से प्राप्त करते हैं, जैसे कि कोल हो गया या फिर ये डीजल एंड ऑल हो गया। कुछ होते हैं प्रोसेस बेस्ड जो कि हम चीज़ों को एक चीज़ से दूसरी चीज़ में कन्वर्ट करके हम बनाते हैं एटसेट्रा। ये जैसे कि प्रोसेस बेस्ड हम कह सकते हैं कि जैसे हम हाइड्रो पावर प्लांट्स होते हैं जहाँ पर हम पानी की मदद से बिजली पैदा करते हैं, वहाँ पे पानी पर कोई असर नहीं होता है, लेकिन वो उस पर्टिकुलर प्रोसेस में हम उसे चलाते हैं कि हमें पानी को उस डायरेक्शन में बहाने से बिजली मिलती है। Let us consider the last classification, जो अभी लास्ट में हमने क्लासिफिकेशन की सब्सटेंस और प्रोसेस बेस्ड, उसके बेस पे हम इसको क्लासिफिकेशन से हम देखते हैं कि कैसे है ये काम करते हैं। The energy resources through their characteristics with classification, substance based energy resources and process based. सब जैसे कि कॉल हो गया, वुड हो गया, mineral oil, natural resource, gas, waste matter, atoms, जो हम इनसे एनर्जी लेते हैं वो सब्सटेंस बेस्ड है। एटम से जैसे पता है आपको पता होगा न्यूक्लियर पावर प्लांट्स होते हैं, वो एटम्स के अंदर आते हैं। और दूसरे हैं ये प्रोसेस बेस्ड, जैसे कि सनलाइट हो गया कि हम किसी चीज़ पर लगातार सनलाइट पड़ने देते हैं तो उसकी उसमें हीट इकट्ठी हो जाती है, वो गर्म हो जाता है सब्सटेंस, या फिर हम सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। विंड से भी सेम है, हम आपने वो देखी होंगी विंड मिल्स देखी होंगी। वाटर से जैसे अभी मैंने बताया हाइड्रो पावर प्लांट्स हो गए, ऐसे ही टाइडल पावर प्लांट्स भी होते हैं जो समुद्र में ऊंचे ऊंचे टाइड्स उठते हैं, उनसे उनकी एनर्जी को भी हम इसी तरह से यूज़ करते हैं। उसमें कोई सब्सटेंस यूज़ नहीं होता, लेकिन वो एक प्रोसेस बेस्ड है। And heat from the earth's interior, और धरती के नीचे से जो जियोथर्मल हीट है उसको हम यूज़ करते हैं। Substance do not last perpetually, और जो सब्सटेंस बेस्ड एनर्जी है इसमें एक बार हमने सब्सटेंस को यूज़ कर लिया तो वो ख़त्म हो जाता है, वो uh, बार बार हमें उसे जनरेट नहीं कर सकते। लेकिन नहीं, ये ये जो है uh, ये जो प्रोसेस बेस्ड है इसमें हम लगातार उन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई ऐसी लिमिटेशन नहीं होती है हमारे पास। यहाँ पे सब्सटेंस जो है वो ख़त्म हो जाता है, यहाँ पे प्रोसेस जो है हमेशा ही चलता रहता है। सूरज आज भी है, कल भी होगा, इसी तरह से हवा हमेशा चलती रहती है और समुद्र में टाइड जो है उठते रहते हैं। Reuse is not possible, substance base में हम रीयूज़ नहीं कर सकते, लेकिन प्रोसेस बेस में हम रीयूज़ कर सकते हैं। अवेलेबिलिटी इनकी बहुत लिमिटेड है, लेकिन इसकी जो है अनलिमिटेड अवेलेबिलिटी है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है अमाउंट पर। Takes thousands of year to replenish them, इनको बनने में ज, uh, जैसे आपने अभी पढ़ा होगा या आगे की क्लासेस में पढ़ेंगे, ये कोयल कॉल हो गया, मिनरल ऑयल्स हो गए, इनको बनने में हज़ारों लाखों साल लग गए थे और uh, इनका जो रिसोर्स है हमारे पास धरती में बहुत ही लिमिटेड है।
लेकिन अगर हम यहाँ पे प्रोसेस बेस्ड देखें, सनलाइट या विंड या वाटर हो गया, इन, इनकी ये जो है नेचर में बहुत ही बड़ी क्वांटिटी में नेचुरली अवेलेबल हैं। Except for atomic energy all other resources are biotic. इसमें सब जो है वो बायोटिक हैं, क्योंकि वुड जो है पेड़ों से मिलते हैं, वो भी अलाइव होते हैं। कोल और मिनरल ऑयल जो हैं ये फॉसिल फ्यूल से जब बहुत पहले, बहुत पुराने में जब पेड़ पौधे और एनिमल्स के जो अवशेष जो है वो ज़मीन के नीचे दब गए थे, उनके ऊपर प्रेशर और एटमॉस्फेरिक कंडीशंस के कारण ही ये कोल और मिनरल ऑयल बने थे। नेचुरल गैस वहीं से हमें मिलता है। और एटम जो है वो बायोटिक नहीं है, क्योंकि वो हर चीज़ में पाए जाते हैं। हम यूरेनियम जो है वो धरती में नेचुरली भी पाया जाता है और उसकी लगातार पैदावार भी वो लगातार बन बनता भी रहता है। इवन हमारी बॉडी के अंदर भी यूरेनियम पाया जाता है, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में होता है। और जबकि ये प्रोसेस भी जो है सभी नेचुरल प्रोसेसेस है, हमें हमारा इसमें कोई हाथ नहीं होता। सन नेचुरली अवेलेबल है, विंड भी, वाटर भी, टाइड्स भी और जियोथर्मल एनर्जी भी। Generation of energy leads to pollution. और जब हम ये कोल को जलाते हैं या मिनरल ऑयल्स को जलाते हैं, नेचुरल गैस को जलाते हैं, तो इससे काफ़ी पॉल्यूशन होता है, क्योंकि ये सब जो है कार्बन डाइऑक्साइड या और भी नाइट्रोजनियस गैसेज या सल्फेट्स जो है ये एटमॉस्फेयर में छोड़ते रहते हैं। लेकिन प्रोसेस बेस में ऐसा कुछ नहीं होता है। Except for atomic energy all other resources are conventional. और जो एटॉमिक एनर्जी जो है वो अभी हमने पिछले कुछ सालों से ही यूज़ करना शुरू किया है, लेकिन कोयला हो गया, ये मिनरल ऑयल हो गया या लकड़ी हो गई, ये हम बहुत पहले से ही यूज़ करते आ रहे हैं, इसलिए इन्हें हम कन्वेंशनल रिसोर्सेज मानते हैं। और ये सनलाइट हो गई तो ये कुछ हद तक कन्वेंशनल थे, लेकिन अभी हमें इनके नए नए यूजेस पता चल रहे हैं, तो इस वजह से हम इन्हें नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज कंसिडर करते हैं। Generation of energy is relatively cheap. In resources से लकड़ी हो गया या मिनरल ऑयल हो गया, इनसे जो इनको यूज़ करने के लिए हमें ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता है। लेकिन सन की एनर्जी को या विंड की एनर्जी को या टाइड्स की एनर्जी को यूज़ करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा प्रोसेस का के ऊपर खर्चा करना पड़ता है। ये काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के काम होते हैं। लेकिन एक बार खर्चा करने के बाद हमें बाद में इन पर कम खर्चा करना पड़ता है और ये एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छे हैं। Being inflammable these resources cause damage to environment, क्योंकि ये रिसोर्सेज जल के ही हमें हीट एनर्जी देते हैं, तो इसलिए ये जो है एनवायरनमेंट के लिए ख़राब हैं। लेकिन जबकि प्रोसेस बेस्ड जो है उनमें ऐसी कुछ नहीं होता, कोई ज्वलनशील चीज़ नहीं है, तो ये एनवायरनमेंट के लिए अच्छे होते हैं। Types of power generation, thermal and atomic. आपने थर्मल पावर प्लांट सुना होगा, इंडिया में ज़्यादातर जो इलेक्ट्रिसिटी बनती है वो थर्मल पावर प्लांट से ही बनती है, और एटॉमिक पावर प्लांट्स भी इंडिया में हैं, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में, लेकिन ऑल ओवर द वर्ल्ड काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में एटॉमिक पावर प्लांट्स पाए जाते हैं। और इस तरफ से थर्मल और काइनेटिक दोनों हैं। थर्मल पावर प्लांट्स में यहाँ पर सनलाइट वाले आ जाएंगे, सोलर पावर प्लांट्स। आजकल इंडिया में अलग अलग जगह पर नई नई बिल्डिंग्स जो बन रही हैं वहाँ पर भी थर्मल पावर प्लांट्स एस्टेब्लिश किए जाते हैं, और स्पेशली बड़े बड़ी क्वांटिटी में भी थर्मल पावर प्लांट्स बनाए जा रहे हैं।
और काइनेटिक में यहाँ पर हम ले सकते हैं विंड मिल्स हो गया, वो काइनेटिक एनर्जी के अंडर आते हैं क्योंकि यहाँ पे जो हवा की मोशन है उसको यूज़ करते हैं। वाटर में भी जो हाइड्रो पावर प्लांट्स है वहाँ पे भी हम काइनेटिक एनर्जी यूज़ करते हैं और टाइड्स की फॉर्म में भी हम काइनेटिक एनर्जी का ही यूज़ करते हैं। अब हम पेज नंबर फिफ्टी थ्री पर चलते हैं। Using these energy resources we can undertake the following kinds of power generation. हम इन एनर्जी रिसोर्सेज को यूज़ करके हम इस तरह से पावर, जैसे हाइडल पावर प्लांट हो गया, थर्मल पावर हो गया, एटॉमिक पावर हो गया, जियो थर्मल पावर हो गया, ये सब यूज़ करते हैं। In thermal power stations it is necessary to burn the energy resource directly to generate electricity. Thermal power plant पे हम जो है कोयले को लगातार जला के हम पानी को गर्म करते हैं और फिर उस भाप को हम यूज़ करते हैं। तो इस वजह से हमें लगातार इन चीज़ों को जलाना पड़ता है और इनको जलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। Kinetic energy can also be use to generate power और इलेक्ट्रिसिटी। काइनेटिक एनर्जी भी यूज़ की जा सकती है इन कामों के लिए। तो ये एक एक्सपेरिमेंट है 9.6 से जो नाइन पॉइंट टेन तक अलग अलग फिगर्स दी गई हैं। तो इनमें, इनके बेसिस पे हम अलग अलग एनर्जी रिसोर्सेज को क्लासीफाई कर सकते हैं। उनको आ, उनकी लिस्ट बनानी है हमें। Now classify them using the chart we have studied. Discuss whether we can use alternate energy resources for cooking. तो अभी जो ये रिसोर्सेज हैं यहाँ पे हम देख सकते हैं कि क्या क्या यूज़ हो रहा है। तो उसके बेस पे हमें डिवाइड करना है कि वो सब्सटेंस बेस्ड हैं या प्रोसेस बेस्ड हैं, और उसके साथ ही क्या हम उन्हें, उनके प्रोसेस को बदल के किसी और तरीके से वहाँ पर खाना पका सकते हैं या कोई और प्रोसेस हम यूज़ कर सकते हैं इन चीज़ों के लिए, इन सभी फ़ोटोज़ में। अब हम पेज नंबर 54 पर चलेंगे। Substance based energy resources, wood. In villages wood is used on a large scale for cooking on earthen stoves. गाँवों में, अक्सर छोटे गाँवों में लकड़ी ही जो है वो मेन संसाधन है खाना बनाने के लिए। और coal, long ago plant and animal remains got buried due to the earth environments. They were take then decompose due to pressure and heat, leaving behind the element carbon. That is how coal was formed. जैसे मैंने पहले बताया कि बहुत समय पहले जो प्लांट्स और एनिमल्स थे उनकी जो बचे हुए मरे हुए प्लांट्स और एनिमल्स थे वो धरती के नीचे दब गए और उनका जब वो डिकम्पोजिशन हुआ उनका तो प्रेशर और हीट की वजह से कार्बन पीछे छूट गया और बाकी सब जो था वो डिकम्पोज हो गया और जो बचा हुआ हिस्सा था वो कोयला, उससे कोयला बना। Coal is used for uh, different purposes according to its quality. Low quality coal is used for cooking and coke, uh, and high quality coal is used in industries as also in thermal power stations.
कोयले के हम अलग अलग तरह से यूजेस करते हैं। जो लो क्वालिटी का होता है उसे हम घर पे खाना पकाने के लिए यूज़ करते हैं। जो हाई क्वालिटी का होता है उसे हम इंडस्ट्रीज़ में और थर्मल पावर प्लांट्स में यूज़ करते हैं। Mineral oil and natural gas uh, like coal, these were also produced due to earth movements. Uh, जैसे जैसे हमने कोयला पढ़ा वैसे ही मिनरल ऑयल और जो नेचुरल गैसेस हैं वो भी इसी तरह से ही बने थे अलग अलग प्लांट्स के धरती में, प्लांट्स और एनिमल्स के अवशेष धरती में दबने की वजह से। Mineral oil is found under the land surface and also below the ocean floor. जो मिनरल ऑयल्स हैं ये धरती के नीचे और साथ में साथ समुद्र के नीचे भी पाए जाते हैं। In most of the mineral oil wells reserves of natural gas are also found. जहाँ जहाँ हमें मिनरल ऑयल मिलता है वहाँ वहाँ नेचुरल गैस भी मिलती है। Mineral oil reserves are limited in nature, इनकी क्वांटिटी बहुत ही लिमिटेड है। However these this oil is in great demand, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिमांड में है क्योंकि इनसे एनर्जी बनाना बहुत आसान है, इनको यू, इनका यूज़ करना बहुत आसान है। Hence its cost is very high, इसलिए इसका जो, इसकी जो, इसका जो दाम है वो बहुत ज़्यादा है। जैसे आप जानते हैं कि आजकल तो वैसे ही इंडिया में कोयले, सॉरी डीजल और पेट्रोल का दाम बढ़ता जा रहा है। It is called black gold, इसे काला सोना भी कहते हैं, because it has a blackish colour and it is costly, क्योंकि इसका रंग जो है वो काला है और ये इसका दाम जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है, इसलिए इसे ब्लैक गोल्ड भी कहते हैं। These energy resources are used in thermal power generation, इनका यूज़ जो है हम थर्मल पावर जनरेशन में भी करते हैं। Study the distribution of mineral oil and coal fields in India as shown in figure 9.14। 9.14 में अलग अलग इन तरह की डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है कि कहाँ पर मिनरल ऑयल इंडिया में मिल रहा है, अवेलेबल है, और कहाँ पर कोयला अवेलेबल है।